तो हमेशा ही मैं आप लोग के लिए ब्रेट के नाश्टे की नई नई रेसिपी लेकर के आती रहती हूं जिसे की आप लोग कुछ नया सीख पाएं तो फ्रेंट्स आज भी मैं आपके लिए एकदम नया और मसदार से नाश्टे की रेसिपी लेकर के आई हूं तो चलिए प्रेंट्स रेसिपी को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंट्स इस मज़दार सी रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो ब्रेट के पीसिस लिए हैं और फ्रेंट्स यहाँ पर एक पाउ लिया है साथ में ही दो बॉयल आलू लिये हैं मेडियम साइज के तो फ्रेंट्स हम पहले क्या करेंगे के आलू का छिलका उतार लेंगे और इसे एक बारिक ग्रेटर से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे आप मेशर से भी मेश कर सकते हैं और अगर आप इस तरह से ग्रेटर से ग्रेट करेंगे तो अच्छे से बारिकल अच्छे निकलाएंगे तो दोनों ही आलू हम अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं तो अब हमें क्या करना है पनीर लेना है और पनीर को भी हमें इसमें ग्रेट करना है तो पूरा पीस हम इसमें नहीं तो अगर पनीर ना हो तो इसकिप कर दीजिएगा सिरिफ आलू भी आप इसमें ले सकते हैं और फ्रेंट्स अब इसमें हम डालेंगे लाल मिरच का पाउडर ये जादा तीकी नहीं है और अब इसमें डालेंगे हम आमचूर पाउडर आप चाहें तो चाट मसाला पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं और फ्रेंट्स थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे ये भूने वोई जीरे का पाउडर है टेस्क अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और फ्रेंट्स अब इसमें हम डाल रहे हैं एक चमच भर के चिली फ्लेक्स ये तीखे नहीं होते हैं और बारी कट करके एक हरी मिर्च लिए हमने इसे भी हम इसमें डाल दिंगे और फ्रेंट्स मिरच मसाले आप इसमें अपने टेस्क के अकॉर्डिंग रखिएगा अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें मिरच कम एट कीचिएगा तो देखिए अच्छी तरह से हम मिक्स कर दिंगे मेने फेंट्स इसमें जादा मसाले नहीं डाले हैं कम मसालों में बहुती मज़दार थी ये आलू पनीर की स्टफिंग बनकर तयार होती है जो नाश्टा बनने के बाद बहुती टेस्टी लगती है बहुती सिंपल सी है आप इसे बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल सकते हैं मेरे पास नहीं था तो मेने नहीं डाला है तो फेंट्स देखिए जट पट से मसदार सी आलू पनीर की स्टफिंग रेडी हो गई है तो चलिए अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं तो देखिए एक बाउल लिया है हमने अब इसमें हमें डालना है वन थर्ट कप गेम काटा हम यह नाश्ता हेल्दी तरीके से बना रहे हैं इसलिए हमने इसमें गेम काटा लिया है आप मेदा भी ले सकते हैं तेसका अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे जिसे की कलर अच्छा आएगा और फ्रेंट्स अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम इसका घोल तयार कर लेंगे घोल बनाने के लिए हमें इसमें और भी कुछ डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने सारी चीजें स्टफिंग में डाली है जिसकी वज़ा से हमारा जो नाच्टा बहुत ही टेस्टी बनकर तयार होगा तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हमने एक अच्छा सा घोल तयार कर लिया है और फ्रेंड़ गोल की कंसिस्टेंसी ज्यादा आपको ठिक नहीं रखनी है और नाई ज्यादा पत्ली रखनी है तो यहां में आपको दिखाऊंगी इसकी consistency हमें किस तरह से रखनी है आपको इसे फेटना अच्छी तरह से इसे क्या होगा इसमें लंग्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे अब देखिए आप इसकी consistency बस इसी तरह से आपको रखनी है ना जादा गाड़ी और ना ही जादा प होता है इसलिए मैं इसमें टोमेटो केचप लगा रही हूं आप इसमें पीजा सॉस या पिर शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं तो देखिए नाइप से अच्छे से स्प्रेट कर देंगे अच्छी तरह से लगा लिंगे और देखिए जब दोनों पीसीस में अच्छी तर बिडीक दाना चाहते हैं तो वीडीयो को पूरा देखिए घृणसे देखिएगा अगर आप आधा अदूरा वीडियो देखकर रीचिपी बनाते हैं तो आपके जो यह रीचिपी है घडबड हो सकती है आपको पहले वीड juegos को पिन nा के हैं तो ही जो रीचिपी आपकी कर दीजिए और इसी थरा से आपको हमेशा भी मेरे चैनल पर नए नए रेसिपीज को मिलती रहेगी क्योंकि हमेशा ही मैं आप लोग के लिए कुछ नए नए रेसिपीज लाती रहती हूं अब जो ब्रेट ग्यावने अच्छे इसे आलू की stuffing लगाई थी आलू पनीर की इसे लगाने के बाद हमने इसके इस तरह से देखी है बीच में से cut लगा दिए एक ब्रेट से हमने 4 पीस कर लिए हैं तो दोनों ही ब्रेट को हमने इस तरह से cut करा है तो हमारे total 8 पीस हो चुके हैं और फिर्ट जहां पर जो हमने इस लरी रेडी करी तीना अब हमें इसे लेना है और देखिए प्रेट का पीस उठाएंगे और इस लरी में डिप कर दिए और अच्छे से इसको हम इस लरी में कोट करते हुए और छोड़ते जाएंगे और फिर इस ओईल को मैंने पेले से गरम होने के लिए रख दिया था और जितने पीस आ चाते हैं हम इसमें डाल देते हैं और बहुती आसानी से देखी ये काम होता जाता है बस हमें पीसिस को उठाते जाना है इस लरी में डिप करता हुए ओईल में चौड़ते जाना है तो फैंट्स मेरे चैनल करते जाएंगे क्योंकि हमें इसका जाद ही अच्छे दिखाई dwa और देंगी से असानी से वह जाता है दोगोई साइड Tuesday से इक हो जाते हैं तो समय क्या करना है कि इस फ्लीम को देना है और इस मज़ेदार से नच्टे को निकाल ले करते हैं हो ants हम जो भी रेसिपी ले करते हैं जब इसका रिजल्ट अच्छा होता है तभी हम आप लोग के साथ शेयर करते हैं ताकि आप लोग भी इस मज़दार सी रेसिपी का लोगत उठा पाएं और देखिए सारा नाश्ता फ्राय होने के बाद में निकाल लिया है आपको यह नाश्ता देखने में जितना लगेगा या फिर सिंपल भी आप इसे इंजॉय करेंगे ना तो भी आपको टेस्टी लगेगा आप इस मज़दार से नाश्ते को बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए बच्चे बहुत ही शोक से खाना पसंद करेंगे आपसे बार बार इस मज़दार से नाश्ते की डि आएगा और इस मश्यदार से नाश्टे को बनाने में सिर्फ आपको किचिन के मोजुद समानों की ही जरूरत पड़ेगी, बाहर से आपको छुछ ch goada दिखाना है इस मज़धार से नाश्टे को मैं आपको चेक करकर भी दिखाऊंगी यह अंदर से कितना मज़धार दिखता है और कितना क्रिस्पी करारा टेस्टी यह नाश्टा बनकर तैयार होता है देखी आप देखकर यह आपको लग रहा होगा यह देखी मैं आपको इसे अ तो फ्रेंट्स बनाईए खाईए इंजॉय करिए उम्मीद है आपको आपके घर में सबी को ये मसदार सी रेशिपी ज़रूर पसंद आईगी अगर फ्रेंट्स रेशिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें साथी फैमिली और फ्रेंट्स मे भी ज़रूर शेयर करें कमेंट में ज़रूर बताएं आपको मेरी ये टेस्टी मसेदार प्रेट के नाच्टे की रेशिपी केसी लगी